दोस्तों, आज हम अभ्यास करेंगे अपने जननांगों यानी रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्वस्थ रखने वाले कुछ चुनिंदा लेकिन बहुत ही इफेक्टिव योगासनों का। इन योगासनों का अभ्यास अगर आप निरंतर करते रहते हैं तो आपकी प्रजनन जो क्षमता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। आप अपनी मैरिड लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं और बहुत सी समस्याएं, जैसे अगर पुरुषों में बात करें तो Sperm Count का कम हो जाना, ED की समस्या, चाहे कि नाइटफॉल की समस्या, मास्टरबेशन की समस्या, प्री मैच्योर एजुकुलेशन की समस्याएं, Prostate ग्लैंड का इनलार्ज हो जाना, महिलाएं कंसीव नहीं कर पाती, यूट्रस को स्वस्थ रखना, या कि फिर आपकी बच्चेदानी में गांठ हो जाना, पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या, इर्रेगुलर पीरियड्स की समस्या, इन सारी समस्याओं में आज के योगासन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देने वाले हैं। इन योगासनों का अभ्यास अगर आप निरंतर करते रहते हैं तो आपको मदद मिलेगी आपके पूरे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव करने में, आपकी रोगों से लड़ने की क्षमता जो है वो इम्प्रूव करने में, साथ ही मानसिक तनाव को कम करने में। तो चलिए सीखते हैं स्टेप बाय स्टेप इन योगासनों का अभ्यास। आप सभी वीडियो को अंत तक देखिएगा, हर एक जानकारी मैं स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगी, तो उसको अच्छी तरीके से देखिए, समझिए। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, और अगर सब्सक्राइब कर दिया है तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? तो सबसे पहले जो आसन का अभ्यास कर रहे हैं वो है योग मुद्रासन। अब इसको आप वज्रासन में कीजिए। वज्रासन में करते हैं तो एंकल और घुटने की फ्लेक्सिबिलिटी भी इम्प्रूव होती है। इस तरीके से अपने दोनों पैर के अंगूठों को एक दूसरे के साथ जोड़ा हुआ है और दोनों हाथों को बॉडी के पीछे लेके जाएंगे। पीछे ले जाने के बाद अपने दाहिने हाथ की कलाई को बाएं हाथ से पकड़ लें इस तरीके से, और फिर उसके बाद शोल्डर्स को रोल बैक करें, चेस्ट को अच्छी तरीके से ओपन करें, सांस लें, थोड़ा सा पीछे की तरफ झुकें और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 bow down, head towards your yoga mat इस तरीके से। और यहाँ पर चाहे तो नॉर्मल ब्रीदिंग करते रहें और फिर उसके बाद ब्लड फ्लो इम्प्रूव होगा इससे आपके हेड रीजन की तरफ। पाँच से दस सेकेंड रुके और फिर उसके बाद सांस लें और फिर उसके बाद रिलीज कर दें पोस्चर को। एक बार और देखें, सांस लिया, सांस छोड़ते हुए head towards your yoga mat, breathing करते रहे, वन टू थ्री फोर फाइव, और फिर उसके बाद सांस ले लें और फिर रिलीज कर दें। अब बहुत से लोगों के लिए चूंकि एंकल्स में स्टिफनेस ज़्यादा हो या घुटने में दर्द बहुत ज़्यादा हो तो आप इस तरीके से वज्रासन में शायद ना बैठ पाएँ, तो आप इस आसन को आराम से क्रॉस लेग पोजीशन पे भी कर सकते हैं। इस तरीके से पालती मार के बड़े आराम से बैठ गए। फिर उसके बाद दोनों हाथों को बॉडी के पीछे लगे लेके गए, राइट कलाई को लेफ्ट हाथ से पकड़ा, सांस लिया, और सांस छोड़ते हुए हेड डाउन, सांसों को रोके, वन टू थ्री फोर फाइव, फिर उसके बाद सांस ले लें और रिलीज कर दें। बहुत से लोगों के लिए सांस लेना, रोकना, छोड़ना, इसमें बड़ी कंफ्यूजन होगी, तो आप नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ भी करें। सांसें लेते और छोड़ते रहें, ओनली हेड डाउन कर लें, बो डाउन कर लें इस तरीके से, ऐसे, ठीक है। तो ये हो गया पहले आसन का अभ्यास। इससे बहुत अच्छा ब्लड फ्लो आपके हेड रीजन की तरफ इंप्रूव होगा। अब हम अभ्यास कर रहे हैं बद्ध कोण आसन, या इंग्लिश में इसे कॉबलर पोज कहते हैं। आपको करना क्या है, अपने दोनों पैर के तलवों को इस तरीके से एक दूसरे के साथ जोड़ लेना है, ठीक है। Join sole of your feet together इस तरीके से, और रीढ़ की हड्डी ऐसी झुकी नहीं हो, दोनों हाथों को बॉडी के पीछे रखें और अपनी रीढ़ की हड्डी को सीधा करें और थोड़ा सा घुटनों को एडजस्ट करें इस तरीके से, और जितना हो सके अपनी एड़ी को अपने पेल्विक रीजन की तरफ लेके आएं। इस अभ्यास से आपके पेल्विक रीजन पर पूरा ब्लड फ्लो इम्प्रूव होगा, जननांगों के आसपास ब्लड फ्लो इम्प्रूव होगा और साथ ही आपकी इससे हिप्स के अराउंड जो स्टिफनेस है ना वो भी कम होगी। तो दोनों पैर के तलवों को इस तरीके से आपने उंगली के सहारे पकड़ लिया और एड़ियों को जितना कंफर्टेबल होके अपनी बॉडी की तरफ ला सकते हैं लाएं, सामने देखें इस तरीके से पोस्चर को जितनी देर होल्ड कर सकते हैं होल्ड करें। फिर उसके बाद आप अपने दोनों घुटनों को ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरीके से तितली के पंखों की तरह फ्लैप भी कर सकते हैं, ऐसे ऐसे बड़े कंफर्टेबल होंगे। इसका अभ्यास एक मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट कर सकते हैं ऐसे। इसका अभ्यास निरंतर करते रहने से आपके जननांग तो स्वस्थ होंगे ही होंगे, साथ ही किडनियों पर, आपकी यूट्रस पर, आपके Prostate पर बड़ा ही अच्छा इम्पैक्ट इसका देखने के लिए मिलेगा। फिर उसके बाद इसका अभ्यास करने के बाद दोनों हाथों को थोड़ा सा अपने घुटने के ऊपर रखें इस तरीके से और हल्का सा जेंटली अपने घुटनों को एक्सटेंडेड, लाइक घुटनों को नीचे की तरफ ऐसे पुश करते हुए पेल्विक रीजन को एक्सटेंडेड स्ट्रेच दें इस तरीके से। पूरे के पूरे इनर थाइस की फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी इससे इस तरीके से। और इसको कम से कम 30 सेकेंड अगर रोक सकते हैं तो रोकें, अदरवाइज 5 से 10 सेकेंड सफिशिएंट है इस तरीके से। फिर उसके बाद दोनों घुटनों को एक दूसरे के साथ जोड़ें और ऐसे दोनों पैरों को ऐसे हग कर लें, ब्रीद करें। अब, अब हमने पेल्विक रीजन की तरफ ब्लड फ्लो इम्प्रूव कर लिया, हिप रीजन की जो फ्लेक्सिबिलिटी है इसको इम्प्रूव कर ली। अब हम अभ्यास कर रहे हैं परिवृत्त जानु शीर्षासन का। इससे हमारी साइड मसल्स बड़ी अच्छी तरीके से स्ट्रेच होंगी, पूरी की पूरी साइड मसल्स पर खिंचाव बहुत अच्छा आएगा, तो lower abdomen side by side खींचेगी। तो आपको करना क्या है, देखिए अपने योगा मैट पर दोनों पैरों को बॉडी के सामने ऐसे स्ट्रेच करके बैठ जाएं। फिर उसके बाद पहले अभ्यास राइट पैर से कर रहे हैं तो राइट पैर को, दाहिने पैर को घुटने से मोड़ लें, राइट फुट को लेफ्ट थाई के ऐसे पास लेके आ जाएं, कमर गर्दन को सीधी रखें इस तरीके से ऐसे। और अभी देखिए मेरी जो चेस्ट है वो मेरे लेफ्ट टो की तरफ है, है ना, तो चेस्ट को घुमा दिया मैंने राइट नी की तरफ इस तरीके से, ठीक है। तो अब राइट चेस्ट राइट नी की तरफ है। अब क्या करेंगे, लेफ्ट पाम को राइट थाई के ऊपर रख लें या फ्लोर के ऊपर रख लें, डजेंट मैटर, इस तरीके से। अब हम अगला अभ्यास करेंगे परिवृत्त जानु शीर्षासन का, जो हमारी पूरी साइड मसल्स पर खिंचाव आएगा और साथ ही आपकी लोअर बैक की जो टेंशन है उसको कम करेगा और साथ ही आप इसका आपके जननांगों पर भी बहुत अच्छा दबाव पड़ने से उसकी सेहत इम्प्रूव करने में मदद मिलेगी। आप क्या करेंगे, दोनों पैरों को इस तरीके से बॉडी के सामने स्ट्रेच करके बैठ जाएंगे। फिर उसके बाद अपने राइट नी को बेंड करें, राइट फुट को लेफ्ट थाई के इनर थाई के पास रखेंगे ऐसे इस तरीके से। अब इसके बाद अभी देखिए मेरी चेस्ट जो है लेफ्ट टो की तरफ है, ठीक है। अब मैंने अपनी चेस्ट को घुमा दिया कैमरे की तरफ यानी राइट नी की तरफ ऐसे, और कमर गर्दन सीधी रखी। अब अपने लेफ्ट पाम को या तो फ्लोर पर रख लें, फिर उसके बाद अपने राइट हाथ को उठाएं और फिर उसके बाद छत की तरफ इसको खींचना शुरू कर दें। इससे क्या होगा कि पूरी साइड मसल्स आपकी एक्टिवेट होंगी और साथ ही वर्टिब्रास पर यानी आपकी स्पाइनल कॉर्ड जो है ना, इस पर बड़ा अच्छा खिंचाव आएगा ऐसे। और फिर उसके बाद सांस लेते हुए हाथ को, आपका बाजू जो है कान के पास रहे, ये ध्यान रखिएगा, ऐसे ना आगे हो ना ही बहुत पीछे हो ना ही बहुत दूर हो, तो इसको कान के पास रखिएगा। फिर छत की तरफ खींचिए खींचिए खींचिए, पूरी साइड मसल्स पर इसका खिंचाव आ जाए। सांस लीजिए और सांस छोड़ते हुए देखिए धीरे धीरे inch by inch, degree by degree, inch by inch, degree by degree, इस तरीके से बेंड होते जाएं ताकि एक्सपेंशन आपके पूरा राइट साइड आए और कॉन्ट्रैक्शन आपकी लेफ्ट साइड आए। ऐसे इस तरीके से झुकते हुए अपने अगर राइट टो को पकड़ लें तो अच्छी बात है, यहाँ पर रुकें कम से कम पाँच से दस सेकेंड। अगर आप सांसों को रोक सकते हैं तो रोक लें, अगर नहीं रोक सकते हैं तो नॉर्मल ब्रीदिंग करें। फिर उसके बाद सांस लेते हुए वापस से पहली वाली पोजीशन पे आ गए। बहुत से लोगों के लिए चैलेंज होगा कि वो इतना नीचे नहीं झुक सकते हैं, तो आप क्या करें, अपनी सहूलियत के हिसाब से ये ज़रूर काम करें कि हाथ को ऐसे छत की तरफ खींचें और फिर उसके हिसाब से जितना इतना झुक सकते हैं इतना झुकें, इतना झुक सकते हैं इतना झुकें, और पॉस्चर को होल्ड करें मैक्सिमम जितनी आपकी क्षमता हो। मिनिमम पाँच से दस सेकेंड तो रुकना चाहिए, और अगर और अभ्यस्त हो जाएं तो तीस सेकेंड रुकें ऐसे। फिर उसके बाद सांस लें और फिर पॉस्चर को रिलीज़ कर दें।
इसी अभ्यास को जब आप एक साइड कर लें तो दूसरी साइड भी करना बेहद ज़रूरी है। कभी भी पॉस्चर को एक ही साइड करके ना छोड़ दें। अब लेफ्ट पैर को मोड़ा, चेस्ट को मैंने घुमा दिया अपने लेफ्ट घुटने की तरफ और फिर उसके बाद राइट पाम को थाई के ऊपर रखा, लेफ्ट हाथ को छत की तरफ खींचा, राइट साइड की बॉडी एक्टिवेट हो गई है। अब लेफ्ट साइड की बॉडी, सांस लेते हुए पूरे शरीर का देखेंगे ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव हो जाएगा और तंत्रिका तंत्र तो इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथन हो जाएगी। इस तरीके से सांस लें, सांस लें, सांस लें, खींचना ज़रूरी है, सांस लें और सांस छोड़ते हुए इस तरीके से साइड से बेंड हो, ऐसे नहीं कि आप ऐसे सामने ऐसे बेंड हो गए हैं, इस तरीके से नहीं। इसीलिए मैंने कहा बाजू कान के पास हो और हाथ ऊपर की तरफ खींचना है और फिर ऐसे साइड से बेंड होते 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 छत की तरफ देखना है, ऐसे इस तरीके से। अगर ऐसे पैर ना पकड़ पाएँ तो जैसे मैंने पिछला एडजस्टमेंट बताया था उसको करें और फिर उसके बाद सांस लेते हुए ऐसे रिलीज़ कर दें। और पॉस्चर को कम से कम तीन तीन बार अभ्यास कीजिएगा। हर साइड मिनिमम पाँच से दस सेकेंड रुकें। अगर तीस सेकेंड तक रुक जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। गलती मैंने आपको बताई क्या नहीं करना है, ऐसे पैर पकड़ने के चक्कर में ऐसे ना कर दें, इस तरीके से ना कर दें। ऐसे बहुत से लोग सोचते हैं कि पैर तो आज ही पकड़ के हो जाएगा काम, नहीं। योग एक जर्नी है, इस जर्नी में थोड़ा तो वक्त देना पड़ेगा। तो आप ऐसे साइड से झुक के पैर पकड़िए, ऐसे सामने से झुक के नहीं, ऐसे। अगर आप सामने से झुकेंगे तो देखिए चेस्ट बिल्कुल ओपन नहीं हुई, लेकिन वही जब आप साइड से झुक रहे हैं तो चेस्ट एक्सपैंड हो रही है, पूरी ब्रेस्ट मसल्स खिंच रही है और साइड पर कितना अच्छा एक्टिवेशन हो रहा है। और यही अगर इस तरीके से करेंगे तो साइड मसल्स पर एक्टिवेशन नहीं हो रहा है। बेसिक मकसद जो है, ऑब्जेक्टिव है कि साइड मसल्स को एक्टिवेट करना। आई होप ये सारी जो बारीकियां मैं आपको बताती हूँ वो अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रही होगी। और ये देखिए आसन को करना और उसको समझना कि उसका ऑब्जेक्टिव क्या है और वो कौन से बॉडी पार्ट को टारगेट कर रहा है, ये बेहद ज़रूरी है, जिससे कि आपके ब्रेन का जो कम्युनिकेशन बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से है वो इम्प्रूव हो जाए, वो बातचीत, वो दोस्ती जो है वो और गहरी हो जाए। चलिए अब अगले आसन का अभ्यास जो हम करेंगे, ये आपकी पूरी बैक मसल्स को स्ट्रेच करेगा, पूरी की पूरी बैक। अभी पूरे दिन क्या है, ऐसे बैठकर कंप्यूटर पे काम करते हैं या घर पे किचन में खाना बनाते हैं, सोफे पे बैठ गए टीवी देखते हैं, तो सामने की तरफ झुकी होती है। अब पूरी बॉडी को ओपन करेंगे और पूरे बॉडी को ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करेंगे। तो इसके लिए क्या करना है, हमें अपने पेट के बल लेट जाएंगे, अभ्यास करेंगे धनुरासन का, वो पोज का। पेट के बल लेट गए हैं। अब अपने दोनों पाम्स को छाती के साइड में रख दें। फिर उसके बाद माथे को मैट पर ड्रॉप कर दें। एक एक करके अपने पैर के दोनों एंकल्स को इस तरीके से पकड़ें। दोनों पैरों को अलग करके रखें, ऐसे जोड़ के नहीं रखना है, है ना, अलग करके रखें। फिर उसके बाद सांस लें, हेड अप, चेस्ट अप और नीचे से थाई को उठाएं इस तरीके से और छत की तरफ देखें। वन टू थ्री फोर फाइव, सांस छोड़ें, हेड डाउन चेस्ट डाउन, सांस ले लें, सांसों को रोकें। वन टू थ्री फोर फाइव, सांस छोड़ दें ऐसे। और अगर आपको ज्यादा देर तक रोकना है तो मैं कहूंगी कि सांसों को नॉर्मल लेते रहें, सांसें लें। अब यहाँ पर सांसों को नॉर्मल लेते रहें जितनी देर तक होल्ड कर सके, दस सेकेंड तीस सेकेंड इस तरीके से। और फिर उसके बाद head down chest down, release कर दें और रेस्ट करें क्रोकोडाइल पोज में। तो देखा आपने, धनुरासन का अभ्यास करने से पूरी बैक मसल्स कितनी अच्छी तरीके से स्ट्रेच हो गई, स्पाइन को ऑपोजिट स्ट्रेच मिला। अब हम पीठ के बल लेटकर अभ्यास करेंगे सर्वांग आसन का। सर्वांग आसन को सभी आसनों की रानी के नाम से भी जाना जाता है या इंग्लिश में इसको शोल्डर स्टैंड कहते हैं। तो आप आराम से अपनी योगा मैट पर पीठ के बल लेट जाएंगे इस तरीके से, ऐसे। अपनी टी शर्ट को टक कर लेंगे ताकि प्रैक्टिस के दरमियान आप अनकंफर्टेबल ना हो। फिर उसके बाद अपने दोनों पैरों को ऐसे 90 डिग्री उठाएंगे। 90 डिग्री उठाने के बाद, ठीक आ रहा है, उठाने के बाद अपने दोनों पैरों को उठाया और कमर के नीचे हाथ रख लें और फिर उसके बाद एडजस्ट करते हुए अपने पैरों को इस तरीके से उठाते जाएं टुवर्ड्स द सीलिंग और हल्का सा ऐसे इस तरीके से। इस अभ्यास को करते वक्त नॉर्मल ब्रीदिंग करते रहें और कम से कम 30 सेकेंड या 60 सेकेंड इस पोस्चर को होल्ड करेंगे ऐसे। फिर उसके बाद घुटनों को मोड़ेंगे और फिर उसके बाद घुटनों को माथे की तरफ लेके आएंगे और आराम से अपने कमर को ऐसे मैट पर ड्रॉप कर देंगे। बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि सर्वांगासन नहीं कर पाएंगे क्योंकि कमर उठाने में बड़ी दिक्कत होगी, तो मैं आपको इसका ऑल्टरनेट बता रही हूँ।
सर्वांगासन ना कर पाएँ तो दूसरा पॉस्चर सेतु बंध आसन जो कर रहे हैं आप उसको कर लें, या कि फिर जो लोग सर्वांगासन भी कर रहे हैं तो सेतु बंध आसन का भी अभ्यास आप ज़रूर कर लें। तो दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखें, दोनों पैरों के बीच में कमर जितना फासला रखें, दोनों हाथों को मैट पर रखें और फिर उसके बाद धीरे से अपनी कमर को इस तरीके से लिफ्ट करें, लिफ्ट करें, लिफ्ट करें, हिप अप करें ऐसे। इस तरीके से अपनी पूरी हिप मसल्स को ऐसे टाइट करके रखें, ग्लूट मसल्स को टाइट करके रखें इस तरीके से। और सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे हिप को डाउन कर दें। फिर से सांस लें, सांसों को रोकें, वन टू थ्री फोर फाइव, और फिर उसके बाद सांस को छोड़ दें। ज़्यादा देर तक पॉस्चर होल्ड करना है, सांस लें, सांसों को रोक के रखें, सॉरी सांसों को लेते और छोड़ते रहें। कम से कम 30 सेकेंड तक पॉस्चर को होल्ड करें और फिर उसके बाद हिप को ड्रॉप कर दें। फिर शवासन में लेट जाएं। अब हम अभ्यास कर रहे हैं हैप्पी बेबी पोज, या संस्कृत में इसको कहते हैं आनंद बाल आसन। करना ज़्यादा कुछ नहीं है, आराम से अपनी पीठ के बल ऐसे लेट जाना है और फिर लेटने के बाद आपको क्या करना है, अपने दोनों पैरों को ऐसे उठाना है, घुटनों को फ्लोर की तरफ, पैर के तलवों को सीलिंग की तरफ, इस तरीके से ऐसे। और फिर दोनों पैर के तलवों को ऐसे हाथ से पकड़ लेना है इस तरीके से, ऐसे ऐसे। और फिर उसके बाद पैर के तलवों को छत की तरफ और इस तरीके से हल्का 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 पूरे पैरों को खोलते हुए घुटनों को फ्लोर की तरफ पुश करना है। अपने पूरे घुटनों को इस तरीके से नीचे की तरफ पुश कर रहे हैं। आप देख रहे हैं पूरा का पूरा ब्लड फ्लो आपके जेनाइटल के अराउंड कैसे इम्प्रूव हो रहा है। थाइस के अराउंड जो दर्द होता है ना बहुत ज़्यादा, वो दर्द भी भागेगा और साथ ही लोअर बैक को भी मजबूती मिलेगी इस तरीके से। और ब्रीथ करते हुए कम से कम इस पॉस्चर को 30 सेकेंड या 1 मिनट तक होल्ड करके रखें, रोक के रखें। और अगर इतनी देर तक नहीं होल्ड कर सकते हैं तो प-, 10 सेकेंड होल्ड करके रखें और इसका अभ्यास 3 बार कर लें। एक बार छोड़ें फिर, अ, अभ्यास करें, छोड़ें फिर अभ्यास कर लें। अब इन सारे अभ्यासों को करने के बाद आराम से अपनी थाई को बेली की तरफ लेके आएं और पैरों को ऐसे हग कर लें, पवन मुक्तासन। और फिर उसके बाद आराम से अपनी योगा मैट पर लेट जाएंगे शवासन में इस तरीके से।
ये तो मैंने आपको कुछ योगासनों का अभ्यास सिखाया। अगर आप मेरी निगरानी में रह के हर दिन योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से कंडक्ट किया जाता है सो that आप देश और दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, आप आसानी से इन जूम योगा क्लासेस के साथ जुड़ के अपने घर के कंफर्ट जोन में रह के योग का अभ्यास कर सकें। अगर आप बिगनर हैं, घबराइए नहीं, हर एक क्लास बिगनर फ्रेंडली है। अगर ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं तो आपकी एग्जिस्टिंग प्रैक्टिस को और भी डीपन कर पाएंगे। साथ ही अगर आपको कोई हेल्थ कंडीशन है तो उससे उभरने में मदद मिलेगी, क्योंकि ऑलरेडी जो मेरे साथ लोग जुड़ के अभ्यास कर रहे हैं उनको अपनी हेल्थ कंडीशन में काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट देखने के लिए मिली है। चाहे वो डायबिटीज़ की समस्या हो, थायराइड की समस्या हो, कंसीव ना कर पा रहे हो, हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या, पीसीओडी, पीसीओएस, इरेगुलर पीरियड्स की समस्याएं, रात में नींद ना आना, अत्यधिक मानसिक तनाव होना, शरीर फ्लेक्सिबल नहीं है, शरीर में ताकत बिल्कुल नहीं रहती, बहुत जल्दी थकान हो जाती है, तो यकीन मानिए इन सारी समस्याओं से उबरने में योग आपको बहुत मदद कर सकता है। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस में आपको अलग-अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, ध्यान कैसे करते हैं, शरीर को डिटॉक्स कैसे करते हैं, डीप रिलैक्सेशन की टेक्निक, ये सारी स्टेप बाय स्टेप सिखाई जाती है और हर एक क्लास एक दूसरे से कम्प्लीटली अलग है। अगर किसी कारण से आप इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को नहीं ज्वाइन कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, मैंने कुछ कोर्सेज डिज़ाइन किए हैं, आप उनको परचेस करके दिन में कभी भी किसी भी वक्त कहीं भी इन वीडियोस को प्ले करके आसानी से योग का अभ्यास कर सकें। अगर आपको इन क्लासेस के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो मेरी वेबसाइट मैंने यहाँ पर शेयर की है, जो कि है W W W dot yoga with Shaheeda dot com, या कि फिर मैंने यहाँ पर ये नंबर शेयर किया है, इस नंबर पर अगर आप एक व्हाट्सएप कर देते हैं तो आपको क्लास के बारे में सारी की सारी जानकारी आपके मोबाइल पर भेज दी जाएगी। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए। जाइए मेरी वेबसाइट विजिट कीजिए या कि फिर एक व्हाट्सएप कीजिए। देखा आपने स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको आसानी से सिखाया किस तरीके से आप अपने जननांगों को स्वस्थ रख सकते हैं, मानसिक तनाव को कम कर सकते हैं, शरीर का ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव कर सकते हैं। आशा करती हूँ मेरा प्रयास आपको पसंद आ रहा होगा और अगर आ रहा है, ये वीडियो पसंद आई तो इसका फीडबैक मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर दीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं आपके बताए हुए किसी टॉपिक में मैं वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस आप कौन से टॉपिक पर देखना पसंद करेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जाने से पहले एक प्यारा सा लाइक और साथ ही इस वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी खूब शेयर कीजिएगा, सो that उनको भी इस तरीके की वीडियो से स्वास्थ्य लाभ मिले। आप सभी निरंतर योग का अभ्यास खुद भी करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों और अपने घर वालों को खूब मोटिवेट करें कि वो हर दिन योग का अभ्यास करते रहें। नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखें। नमस्ते।